राधे राधे, इस ड्रेस की कटिंग वीडियो मैं अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ। अब इसकी stitching स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले बुकरम को कपड़े पर पेस्ट करें। सिलाई के माध्यम से बुकरम को पेस्ट करने के बाद जो साइड में एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसे भी बुकरम पर ऊपर की तरफ मोड़ देंगे। ऐसे ही साइड में जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उस पूरे फैब्रिक को ऐसे ही धीरे धीरे पूरा मोड़ देना है, बिल्कुल भी इधर उधर नहीं बचना चाहिए। जैसा कि मैं मोड़ रही हूँ, आप देख पा रहे हैं। मोड़ने के बाद जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक आप देख रहे हैं ये हमें कट करना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक होता है एक्स्ट्रा टेंशन की तरह, जिसे हमें अपनी ज़िंदगी से जल्दी से जल्दी कट कर देना चाहिए। जैसे मैं बहुत जल्दी जल्दी कट कर रही हूँ, ऐसे ही आपको भी करना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करने के बाद इसे हमें अपर पार्ट पर पेस्ट करना है। जैसे आप देखें, इसे बिल्कुल बीच में रखना है। साइड से देख लें आप, बिल्कुल बीच में होना चाहिए, इधर उधर ना हो, नहीं तो गला एक साइड को फिर भागता है। अब ये सिलाई जो आप देख रहे हैं ये हमें बुकरम पर नहीं चलानी है, ये बुकरम से नीचे चलानी है। बिल्कुल बुकरम के साइड में होनी चाहिए, पर बुकरम के ऊपर नहीं होनी चाहिए, बुकरम के नीचे होनी चाहिए। अब यहाँ भी जो ये बीच में एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसकी कटिंग कर देंगे। सिलाई से थोड़ी थोड़ी दूर इसकी कटिंग करनी है, सिलाई नहीं कटनी चाहिए। इस एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करने के बाद हमें बुकरम को पीछे की तरफ मोड़ देना है। अभी हम जो सिलाई करेंगे वो हम कच्ची सिलाई करेंगे, क्योंकि हमें तुरपन करनी है। और फिर तुरपन करने के बाद हम जो ये कच्ची सिलाई है इसे हटा सकते हैं, क्योंकि तुरपन ही ज़्यादा बेटर लगती है, सिलाई फिर दिखती हुई अच्छी नहीं लगती, तो हम तुरपन ज़्यादा प्रेफर करेंगे। और ये सिलाई बड़े टाँके की लगानी है ताकि जब तुरपन के बाद उधेड़ने में आसानी हो, वरना उधेड़ते ही रह जाएंगे, उधेड़ेगा ही नहीं वो। ऐसे ही हमें दूसरे पार्ट के नेक को भी तैयार कर लेना है। अब हम इस पे लगाएंगे थोड़ी लेस, बहुत पतली सी लेस ली है हमने, आप कैसी भी ले सकते हैं, बट गोल गले में जब हम लेते हैं तो पतली ही लग पाती है अच्छे से, ज़्यादा चौड़ी लेते हैं तो वो अच्छे से नहीं लग पाती है, तो हम पतली ही लेंगे। चाहे पतली आप कई बार भी लगा सकते हैं, पर पतली लें तो ज़्यादा बेटर है। ऐसे ही हम दोनों पार्ट पे ये पतली वाली जो ये लेस है हम ये दोनों पार्ट पे लगाएंगे, आगे भी पीछे भी। और इस लेस को हम आर्म होल पे भी लगाएंगे ताकि और ज़्यादा अच्छा लुक आए। आप देख सकते हैं कि कितनी सफाई से ये लगानी है। अब दोनों पार्ट के जो ये मुड्डे हैं इन्हें हम जोड़ लेंगे। हमें सिलाई मतलब दो तीन सिलाई चला देनी है ताकि ये एकदम पक्का हो जाए, क्योंकि यहाँ से बहुत जल्दी उधड़ता है, क्योंकि ये बाजू भी नहीं लगेंगी तो ये निकलना और आसान हो जाता है फिर, इसलिए हम दो तीन सिलाई चलाएंगे। और मुड्ढे की तरफ सिलाई को हम टेढ़ा कर देंगे, क्योंकि इसमें बाजू नहीं लगेंगी, तो अगर हम टेढ़ा नहीं करेंगे तो ये उतरेगा हमारे कंधों पे से, इसलिए थोड़ा टेढ़ा रखेंगे बाजू की तरफ।
दोनों पार्टों को जोड़ने के बाद हम आर्म होल में अरेबिक पट्टी की सहायता से पीछे की तरफ मोड़ेंगे। आ, मेरे से वो वीडियो डिलीट हो गई है जो हाँ मैंने अरेबिक पट्टी को जोड़ना और आर्म होल में कैसे जोड़ना है और कैसे उन्हें पीछे की तरफ पलटना है वो दिखाया है। तो ये मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में आपको ज़रूर बताऊंगी कि हम आर्म होल में अरेबिक पट्टी को जोड़ के कैसे जोड़ते हैं। अब मैंने लोअर पार्ट की stitching स्टार्ट कर दी है। आप देख सकते हैं मैंने पहले जो अपर लेयर थी वो दो मीटर की थी और जो सेकंड लेयर थी वो तीन मीटर की थी। मैंने दो मीटर की लेयर पे पेस्ट किया है तीन मीटर की लेयर को। तो हम मैंने पहले क्या किया है, बड़े टाँके की सिलाई चला ली है और उसे फिर एक धागा अगर खींच देते हैं उसमें से तो कपड़ा थोड़ा श्रिंक हो जाता है। तो वैसे मैंने उसे श्रिंक कर लिया है और इतना श्रिंक करा है कि वो दो मीटर का हो जाए और दो मीटर की जो पट्टी है उस पर पेस्ट हो जाए। आप देख सकते हैं कि मैं पहली लेयर पे दूसरी लेयर को पेस्ट कर रही हूँ, दो मीटर की लेयर पे तीन मीटर की लेयर को एडजस्ट कर रही हूँ। थोड़ी छोटी कहीं कमी हो जाता है कि चुन्नट नहीं पड़ पाती है तो वो हम हाथ से थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये हो जाता है क्योंकि जब बड़ी टाँके की सिलाई ऐसे चलती है और फिर हम उसे खींचते हैं तो वो टूट जाती है कहीं कहीं से। ये देख सकते हैं ऐसे हमें करना है। ऐसे ही हमें सारे जितनी भी लेयर है, पांच लेयर है, ऐसे ही हमें पांचों लेयर ऐसे ही जोड़नी है। अब ये देखते हैं तीसरी लेयर पे मैं सबसे पहले मैं बड़े टाँके की सिलाई चलाऊंगी, जैसे फिर उसके बाद मैं लास्ट में उसमें से एक धागा खींच देती हूँ जिससे वो कपड़ा थोड़ा थोड़ा श्रिंक हो जाता है। और इस श्रिंक इतना करना है कि वो दूसरी लेयर पे एडजस्ट हो जाए। जैसे दूसरी लेयर कितने मीटर की है, तीन मीटर की, और ये वाली जो लेयर है ये चार मीटर की है, तो ये हमें तीन मीटर की कर देनी है श्रिंक करके। अब ये तीन मीटर की लेयर पे एडजस्ट कर, क्योंकि हमें सिलाई जोड़ देना है। ऐसे ही फिर हम चौथी लेयर करेंगे, ऐसे ही फिर हम पांचवी लेयर भी इसी प्रकार जोड़ेंगे। आप देख सकते हैं मैं पूरी वीडियो में दिखाऊंगी कि मैंने पांचों लेयर कैसे कैसे जोड़ी हैं। ये बनाना तो बहुत आसान होता है बट इसमें टाइम बहुत लगता है क्योंकि हमें सिलाइयाँ बहुत चलानी पड़ती हैं। पहले बड़े टाँके की सिलाई चलानी पड़ती है, फिर उसे श्रिंक करना और फिर उसे दोबारा सिलाई चलाना, इस समय काफ़ी टाइम लगता है। मतलब इजी है ये बट टाइम लगता है इसमें। अब ये लास्ट लेयर पे मैंने बड़े टाँके की सिलाई स्टार्ट कर दी है। अब वैसे ही जैसे हमेशा की तरह मैं एक धागा पकड़ के इसमें से खींचूंगी, जैसे आप देख सकते हैं। अभी तक मैंने नहीं दिखाया था कि कैसे खींचना है, अब मैंने दिखा रही हूँ कि मेरे को कैसे ये मेरे को श्रिंक करना है। ये छः मीटर का है तो मेरे को इतना श्रिंक करना है कि ये पाँच मीटर के कपड़े पे एडजस्ट हो जाए, क्योंकि जो फोर्थ लेयर है वो पाँच मीटर की है। अभी ये फिफ्थ लेयर है, ये छः मीटर की है। अब हमें इसी तरीके से श्रिंक करके ये फोर्थ लेयर पे पेस्ट कर देना है, जैसे कि आगे मैं दिखाऊंगी कि मैंने ये कैसे पेस्ट करी है।
अब आखिरकार मैंने लास्ट की लेयर भी पेस्ट कर ही दी। अब मेरे को जितनी भी इसमें कठिनाइयाँ थी वो पार हो चुकी हैं, क्योंकि ये ही लगानी सबसे हार्ड है, क्योंकि इनमें बहुत टाइम जाता है। अब ये कंप्लीट हो चुकी हैं सारी। अब ये जो साइड में से एक साइड से खुला हुआ है तो मैंने यहाँ से ये सिलाई करनी है। अब ये फिटिंग कैसे लगानी है वो मैं आपको समझा रही हूँ। जैसे आप माना आपका जो चेस्ट साइज़ है वो थर्टी टू है। थर्टी टू में हमें ढाई प्लस करना है और फिर उसको आधा करना है। इस तरीके से लगानी है। जैसे मैंने ये जो आधा करके मेरा आया था अठारह तो मैंने अठारह इंच पे सिलाई लगाई है और नीचे सोलह पे सिलाई लगाई सोलह पे निशान लगा के उन्हें सीधा निशान लगा दिया है और अब सिलाई कर दिया। अब ये सिलाई की है मैंने और ऐसे ही मैंने दोनों साइड सिलाई कर देनी है। दोनों साइड की सिलाई ऐसे ही करनी है। मैंने अभी आपको एक साइड की दिखाई है, वैसे ही हमें दूसरी साइड भी ऐसे ही कर देनी है। ये सिल चुका है, अपर पार्ट की सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब जो लोअर पार्ट का जो सबसे ऊपर की लेयर थी उसे भी हमें श्रिंक करना है, उसे हमें सोलह इंच, सोलह बत्तीस बत्तीस इंच तक श्रिंक करना है। वो दो मीटर की है जो ऊपर की लेयर है, तो हमें उसे उतना श्रिंक करना है कि वो बत्तीस मीटर में जो बत्तीस इंच है, सॉरी बत्तीस इंच में एडजस्ट हो जाए। क्योंकि हमने जो कमर का निशान लगाया है वो सोलह पे लगाया था, सोलह का दुगना बत्तीस, तो हमें बत्तीस इंच तक श्रिंक करनी है। जैसे आप देख रहे हैं मैं इसे श्रिंक कर रही हूँ। श्रिंक उतना करूँगी कि वो मेरी जो कमर की जो फिटिंग है उसमें अच्छे से एडजस्ट हो जाए। मतलब हम इसे श्रिंक थोड़ा बराबर ऐसे करेंगे, ऐसे नहीं कहीं बहुत ज़्यादा कर दें कहीं कम कर दें, ऐसा करें कि बराबर बराबर लगे। अब इसे इस तरीके से श्रिंक करने के बाद पहले हम जो साइड से ये खुला हुआ है पहले हम उसे जोड़ेंगे, उसके बाद हम इसे अपर पार्ट पर लगाएं, मतलब पेस्ट करेंगे, जोड़ देंगे अपर पार्ट के साथ। पर पहले हमें साइड से जो ये खुला हुआ है इसे जोड़ेंगे। जैसे देख रहे हैं ये मैंने नीचे तक ये जोड़ दिया है, खुला नहीं रहना चाहिए थोड़ा भी, मतलब पूरा इसे जोड़ देंगे। ये एक साइड से ही खुला था, दोनों साइड से, एक साइड से हमने पहले ही बंद कर रखा था, ये एक साइड से ही खुला था। अब हम जो अपर पार्ट है उसे सीधा रखेंगे और सीधे सीधे साइड को एक तरफ करके इसे हम उल, इसे हम उल्टा रखेंगे और इसे इस पर पेस्ट कर देंगे। जैसे आप देख सकते हैं बहुत ध्यान से पेस्ट करना है क्योंकि ये सरबत जो ये श्रिंक होता है इसकी वजह से कपड़ा इधर उधर हो जाता है और एक तो इतना ज़्यादा फैब्रिक हो जाता है, तो थोड़ा आराम से आराम से इसे पेस्ट करें। ये मैंने इसके ऊपर कम्प्लीटली पेस्ट कर दिया है जो कि होने वाला है।
और हम नीचे इसमें पीको कर देंगे। आप देख सकते हैं इसका लुक कैसा लग रहा है। साइड में मैं इसका लुक भी दिखा दिया, फाइनल लुक की ये बनने के बाद ये कैसा लुक दे रहा है। जिनके लिए मैं बना रही हूँ उनकी हाइट मेरे से थोड़ी सी कम है, तो उनके ये पूरा थोड़ा सा नीचे तक आएगा, मेरे जितना आ रहा है उससे थोड़ा नीचे तक आएगा उनके। और आप इसका फाइनल लुक देख सकते हैं और आप इस पर किसी भी कलर का दुपट्टा ले सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे। वीडियो इस ड्रेस का फुल लुक की पहनने के बाद, दुपट्टा वगैरह डालने के बाद ये कैसी लग रही है वो मैं शॉर्ट में डाल दूँगी। और ये साइड में देख सकते हैं मैंने नीचे इसमें पीको करी। ड्रेस कंप्लीट हो चुकी है। राधे कृष्ण राधे कृष्ण।